तो यहाँ पर देखिए मैंने पालक को पीस लिया है अच्छे से और जो है यहाँ पर जो है मेरी रोटी बनकर भी तैयार हो गई है। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी ठीक होंगे। तो स्वागत करती हूँ एक नए ब्लॉग के साथ। और अभी जो है रात के आठ बज चुके हैं और मैं अभी आई हूँ किचन में। बहुत सारे काम किए हैं इससे भी पहले और अभी जो है खाना बनाने का टाइम हो गया है। बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं और मैं यहाँ पर क्यों नहीं बोल रही हूँ ये भी जान लीजिए, क्योंकि बच्चे हैं ना, अगर मैं यहाँ पे शोर शराबा करूँगी तो बच्चों का ध्यान जो है डाइवर्ट हो जाएगा। वो मेरी तरफ जो है ध्यान रखेंगे कि मम्मी क्या बोल रही है और जो है ब्लॉग बना रही है, वीडियो बना रही है। तो इसीलिए जो है ना मैं कुछ भी <laughs> नहीं बोल रही हूँ, चुपचाप करके मैंने कैमरा लगा दिया है वहाँ पर और जो है मैं खाना बना रही हूँ। तो उन्हें ये लग रहा है कि भाई मैं खाना बना रही हूँ, मैं कुछ नहीं कर रही हूँ और पापा उन्हें पढ़ा रहे हैं तो वो पढ़ रहे हैं। तो अभी जो है मैं अगर यहाँ पर बोलती कुछ भी बातें तो वो सुन लेते और उन्हें जो है डिस्टर्ब हो जाता, तो इसीलिए जो है मैं वहाँ पर नहीं बोल रही हूँ। तो मैंने सोचा कि मैं बाद में बोल लूँगी। तो अभी मैं बना रही हूँ खाने में पालक पनीर और यहाँ पर मैं पालक धो रही हूँ अच्छे से और सिंक में धो रही हूँ। सिंक को मैं तीनों टाइम साफ़ करती हूँ, जैसे मैं बर्तन धोती हूँ वैसे ही मैं सिंक को भी मांजती हूँ अच्छे से। और जो है पालक मैं धोकर आज जो है भगोना हो या पतीला कोई खुला बर्तन उसमें मैं बनाऊँगी। जैसे यहाँ पर एक कढ़ाई है तो मैं इसमें डाल दूँगी, इसमें मैं एक उबाल लगा दूँगी। कभी जैसे हम प्रेशर में बनाते हैं ना, प्रेशर कुकर में, तो वो जो है ना पालक काला सा हो जाता है। लेकिन जब आप खुले बर्तन में बनाओ, ऐसे ढककर बनाओ तो उबालो तो उसमें क्या होता है कि वो ग्रीन सा रहता है, उसका कलर चेंज नहीं होता है। तो मैंने सोचा कि अभी जो है मैं ऐसे ही बनाऊंगी, ठीक है। स्वाद में कोई फ़र्क नहीं होता लेकिन कलर में फ़र्क हो जाता है। तो तो दोस्तों जो है यूट्यूब में ना एक प्रॉब्लम सी आ रही है, कभी जो है व्यू कम आते हैं, कभी ज़्यादा आते हैं। क्या जो है हमारी वीडियो और लोगों तक नहीं पहुंचता, मुझे तो ऐसे ही लगता है। और जो हम ब्लॉग बनाते हैं वो इतने बुरे भी नहीं होते हैं कि भाई लोग देखना पसंद नहीं करते हैं, ऐसा भी नहीं है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हमारे जो वीडियो है, ब्लॉग है, वो लोगों तक नहीं पहुँचा जाता है। और और कुछ लोगों को मैंने देखा है ना, मतलब आ, कुछ भी नहीं रहता है उनके ब्लॉग में, लेकिन तब भी जो है व्यू बहुत आते हैं। हो सकता है भाई उनके रिश्तेदार हो, उनके जानने वाले हो, मुझे तो ऐसे ही लगता है। और हमारे भी रिश्तेदार कोई कम नहीं है, बहुत सारे रिश्तेदार हैं। एक इंसान से कितने लोग जुड़े होते हैं ये आप सभी को पता होता है। अगर हाँ कोई लवारिस हो तो हम मान सकते हैं कि भाई उसका कोई जानने वाला नहीं है, कोई रिश्तेदार नहीं होगा। लेकिन जो एक आम इंसान होता है ना, जो घर परिवार का होता है, आप सोचिए कि उसके कितने जानने वाले होते हैं, बहुत सारे होते हैं। और मेरे भी बहुत सारे, यानी कि आप मान लो कि दस बीस हज़ार या तीस हज़ार के करीब जो है हमारे रिश्तेदार तो होंगे ही होंगे भाई, मतलब कहीं से कहीं जुड़े हुए, कहीं से कहीं सभी के होते हैं, ऐसे तो होते हैं। तो इन लोगों को जो है आ, मैंने जो है पहुंचा भी रखे हैं अपने जो वीडियो के लिंक, और सबको बोल रखा है कि भाई आप सब्सक्राइब कीजिए, आप देखिए। लेकिन इनमें से जो है बहुत मतलब एक आधा कभी कभी किसी वीडियो पे दिखता है, लेकिन कोई भी जो है रिश्तेदार जो है वीडियो नहीं देखते। और रिश्तेदार क्या आसपास भी इतने गली मोहल्ले हैं, इतने लोग उनके भी रिश्तेदार हैं, लेकिन पता नहीं लोगों को क्या प्रॉब्लम हो जाती है कि दूसरों को मतलब इतना बोलने के बाद भी जो है वो थोड़ा सा अपने समय नहीं निकाल पाते। और अब ऐसा भी नहीं है कि नेटवर्क की प्रॉब्लम हो रही है या किसी घर में इंटरनेट नहीं है, ऐसा है। अब तो हर किसी घर में जो है वाईफाई कनेक्शन हो गया है, फ़ोन इतने सारे हो गए हैं, जैसे कि एक परिवार में पाँच छः फ़ोन या जितने भी परिवार में सदस्य हैं उतनों के पास फ़ोन है। और मतलब दो दो किसी के पास तो दो दो तीन तीन फ़ोन है। और लोग मतलब एक भी जो है सब्सक्राइब करने में या फिर उन्हें देखने में उनको प्रॉब्लम हो जाती है। मेरे जितने भी जानने वाले हैं, कितने मैंने उनके सुना है कि उनके घरों में जो है वाईफाई है, लेकिन मजाल है जो उन वाईफाई वालों ने किसी ने जो है मेरी वीडियो आज तक देखी होगी। हाँ, अगर कभी एक आधा चुपके से देखी होगी, कमेंट वगैरह तो नहीं रहता है उनका कुछ नहीं, लेकिन चुपके से देखते होंगे वो अलग बात है। नज़र रखते हैं भले, ये मैंने देखा है कि नज़र तो लोग रखते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, क्या, लेकिन जो है सामने नहीं आते हैं। और पता है मुझे आ, मैंने जैसे किसी किसी से बात किया ना, जैसे फ़ोन से डायरेक्ट करके कि भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और देखा करो या थोड़ा बहुत, तो पता है कोई कोई क्या बोलता है कि अरे तुम्हारी तो अच्छी खासी नौकरी है, अच्छा खासा परिवार है, ये सब कुछ तो अच्छा है, परिवार में अमीर लोग हैं, तुम्हें क्या ज़रूरत है चैनल बनाने की, तुम्हें क्या ज़रूरत है पैसे कमाने की। अरे भाई ये सोच बदलो, ऐसा नहीं है। अगर हर कोई ऐसा सोचने लग गया तो लोग तो घर में बैठ जाएंगे। वो बात नहीं है कि भाई हमें पैसा ही कमाना है, एक फेम नेम भी होता है कि जो इंसान को चाहिए होता है। मैंने हमेशा से यही कहा है कि मुझे पैसों से कोई मतलब नहीं, मुझे बस अपना थोड़ा एक फेम एक नेम चाहिए होता है। और मैंने अपने जो है चैनल के अबाउट में भी यही लिखा है कि अगर मैं जो है चैनल से भविष्य में जो कमाई करूँगी तो मैं ये जो है गरीबों में लगाने ही वाली हूँ। मैंने ये बहुत बार बोल दिया वीडियो में और धीरे धीरे लगाऊंगी। अभी मेरा इतना बजट नहीं हो रहा है कि मैं ये सब करूँ। अभी तो मुझे अपने ही जो थोड़ा बहुत हो रहा होगा मेरे दूसरा चैनल जो प्रोडक्ट रिव्यू एंड ब्यूटी, उससे तो वो जो है मैं अपने ही उसमें लगाती हूँ। कभी रिंग लाइट लाना होता है, कभी फ़ोन लाना होता है, कभी माइक लाना होता है, ऐसा थोड़ा बहुत अपने ही उसमें हो रहा है। लेकिन धीरे धीरे जो है मेरा जब इनकम सोर्स बढ़ेगा तो मैं ये चीज़ें करने वाली हूँ। और अभी जो है बच्चे भी छोटे हैं तो मैं जा नहीं पाती हूँ इधर उधर कहीं, मैं देख नहीं पाती हूँ। लेकिन उसके बाद जब मैं बच्चे खुद से करने लगेंगे अपना खाना पीना ऐसे, तो मैं ये करने वाली हूँ, गरीबों की सेवा, समाज सेवा मैं करने वाली हूँ। तो लोग ये से ऐसे बातें बोलती हैं ना तो बहुत अजीब सा लगता है कि यार कैसी सोच है इनकी, मतलब पैसों के लिए हम ये कर रहे हैं और उनको ऑलरेडी ऐसा है कि अरे इसके पास तो है, हमने इसका चैनल क्या देखना है, इसको पैसे मिलेंगे। अब कुछ कुछ लोग तो ये सोचते हैं कि अगर जैसे ही हम इसका चैनल खोलेंगे, जैसे ही हम इसका वीडियो देखेंगे, वैसे ही इसको पैसे मिलेंगे। पता है कुछ कुछ तो ऐसी सोच भी रखते हैं। तो मुझे बड़ा अफसोस होता है। और मैंने बहुत सारे लोगों को जो है अपने रिश्तेदारों को, बहुत सारे लोगों को ये अपने वीडियो लिंक शेयर भी किए हुए हैं और सब बोलते हैं हाँ अरे हमने सब्सक्राइब किया हुआ है, हमने शेयर किया हुआ है, लेकिन कुछ नहीं होता है, अंजाम वहीं के वहीं रहता है। मतलब खाली बोलने को बोल देते हैं वो लोग, लेकिन जो है नहीं करते हैं, कोई भी जो है चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, कोई वीडियो नहीं देखते हैं। ये नहीं समझते कि भाई हमारे जो रिश्तेदारों में से, हमारे परिवारों में से या हमारे गांव में से जो भी है एक जो है उभरता आ, कोई कलाकार है ऐसे, तो हमें उनको सपोर्ट करना चाहिए, लेकिन कोई नहीं करता है। सब लोग दूसरों को देख के पता नहीं ऐसा क्यों करते हैं। और मेरे पास जिस जिसने भी आज तक रिक्वेस्ट किया होगा ना कि भाई ये चैनल को सब्सक्राइब कर दो, कोई भी जैसे कोई भेजता ना कि भाई ये हमारे रिश्तेदार हैं इनको भी कर दो, मैंने उनके चैनल को सब्सक्राइब भी किया है, उनको देखती भी हूँ। और दूसरी बात है, ये किसी ने भी मुझसे कोई कुछ पूछा होगा ना यूट्यूब के बारे में कि भाई आ, हमें ये बता दो, हमें ऐसा बता दो, कोई फ़ोन करके, कोई जो अपना होता है वो फ़ोन करके पूछते हैं, या फिर कोई दूसरा होता है तो वो ईमेल के थ्रू पूछते हैं, कोई भी कुछ। वैसे हम इतने बड़े तो नहीं हैं यूट्यूबर, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत जो जानकारी होती है वो मैंने बहुत सारे लोगों को बताया है कि भाई जो है इस टाइप से ऐसे करना होता है, ऐसे करना होता है। भले ही मेरे व्यू कम आते हैं, लेकिन देखिए हमें यूट्यूब के बारे में अच्छी खासी नॉलेज हो गई है कि भाई किस तरह से जो है यूट्यूब के बारे में काम किया जाता है। तो जिन लोगों की मैं मदद करती हूँ वो लोग भी जो है अब मेरी वीडियो नहीं देखते हैं और सपोर्ट नहीं करते हैं, तो ये थोड़ा सा बुरा लगता है। तो दोस्तों देखिए बातों ही बातों में मैंने खाना भी बना लिया है और ये देखिए पालक पनीर और रोटी जो है बनकर तैयार है। और मैं अभी सबकी प्लेट लगा रही हूँ, बच्चे भी आ गए हैं बाहर खाना खाने के लिए। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।